राजस्थान के बाडमीर जिले के सदर्थना चेत्र के सनावडा गाउं का एक युवक पिछले 15 दिन से घर से लापता है उसके परिवार के लोग उसके रिष्थेदार और पूरे गाउं के लोग लगातार पूलिस के पास आ रहे हैं और ये मांग कर रहे हैं उस युवक की त गठन किया गया है एस पी दिगंत आनन ने इस पूरे मामले को लेकर बताया कि हमने एक टीम गठित की हैं और बाडमीर पुलिस के जो विशेश इस्पेसल अधिकारी हैं पुलिस कॉंस्टेबल हैं उनकी टीप मना करके हम लोग जल्द ही उस युवक का पता लगाने की कोसि दोनों थे और उन दोनों के बीच कुछ अनबन भी हुई थी और उसके उपर कुछ आपस में मारपीट जैसी भी बात सामने आई हैं और इस परिवार के लोगों ने उस खरताराम की पत्नी पर भी आरोप लगाए हैं कि हो सकता है उसके साथ कुछ अन्होनी हो और उसके सामले को लेकर क्या कह रहे हैं कि इन लोगों ने ऐसी मंशा जताई थी कि हो सकता है कि गुंशुद्गी ना होकर कि कोई अपराद घटित हुआ हो तो MPR के आगे बढ़के हमने FIR भी दर्श कर ली है आज पुने परिजनों के द्वारा एक प्रतिनीदी मंडल SP का रियाले में मुझसे मिला था जिनकी मांग पर इस प्रक्रण की जाच के लिए एक S.I.T. का गठन अभी किया जा रहा है जिसके आदेश अभी कुछी देर में जारी कर दिया जाएंगी जिसमें जिले के कुछ बेतरी नफसर और जो तकनीकी रूप से दक्ष्ट एक टीम का गठन करके और तलाश की जा रही है गुम शुका है कर दोस्तिक जा जाएंगी जाँ, कि में यान कर दो सिंप एक S.I.T. कि जाँ उएंगीτεiana झालत्वी जान में जाए है। झाल झाल